अच्छा शुरुआत में हमें एक्थेश शिकायत है कासी के लोगन से कहीं हम आपन शिकायत कहीं हम आपन शिकायत ए साल हम देव दिपाली पर यहां ना रहिला और एदा पारी देव दिपाली पर कासी के लोग सम मिलकर रिकॉर्ड तोड़ देलन आप सब सोच रहे होंगे कि जब सब अच्छा हुआ तो मैं शिकायत क्यों कर रहा हूँ मैं शिकायत इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि दो साल पहले जब मैं देव दिपाली पर यहां आया था तो आपने उस समय के रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया अब घर का सदस्य होने के नाते मैं तो सिकात करूंगा ही क्योंकि आपकी यह मेहनत देख लेक लिए मैं इस बार यहां था नहीं इस बार जो लोग देव दिपाली के अदभूत द्रश्य को देखकर आये विदेश के मेहमान भी आये थे उन्होंने दिल्ली में मुझे पूरा हाल बताया था जी ट्वेंटी में आये महमान हो या बनारस आने वाला कोई भी अती थी जब वो बनारस के लोगों की प्रसंसा करते हैं तो मेरा भी माथा उंचा हो जाता है कासी वास्यों ने जो काम कर दिखाया है जब दुनिया उसका गवरोगान करती है तो सबसे जाना खुशी मुझे होती है महादेव की कासी की मैं जितनी भी सेवा कर पाऊं वो मुझे कम ही लगता है मेरे परिवार जनों जब काशी का विकास होता है तो यूपी का विकास होता है और जब यूपी का विकास होता है तो देश का विकास होता है इसी भाव के साथ आज भी यहां करीब 20,000 करोड रुपिये के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है बनारस के गाव में पीने के पानी की सप्लाई हो बी एच यू ट्रॉमा सेंटर में क्रिटिकल केर यूनिट हो सडक, बीजली, गंगा घाट, रेलवे, एरपोर्ट, सावर उर्जा और पैट्रोलियम जैसे अनेक शेत्रों से जुड़े प्रोजेक्ट हो ये इस शेत्र के विकास की गती को और तेज करेंगे कल शाम ही मुझे काशी, कञ्या कुमारी, तमिल संगरम, ट्रेन को भी हरी जंडी दिखाने का आउसर मिला था आज वारा नसी से दिल्ली के लिए एक और वंदे भारत एक्सप्रेट ट्रेन शुड़ू हुई है आज से मव, दोहरी गाट ट्रेन भी शुरू हो रही है ये लाइन चालू हो जाने से दोहरी गाट के साथ ही बढ़हल गंड, हाटा, गोला गगहाता, सभी लोगों को फाइदा होने वाला है इन सभी विकास कारियों के लिए मैं आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं मेरे परिवार जनों, आज काशी समेथ सारा देश विक्सीद भारत के निर्माण के लिए प्रतिबद्ध है विक्सीद भारत संकल्प यात्रा हजारों गवों, हजारों शहरों में पहुँच चुकी है करोणों लोग इस यात्रा से जुड़ रहे हैं यहाँ काशी में मुझे भी विक्सीद भारत संकल्प यात्रा का हिस्सा बनने का आउसर मिला है इस यात्रा में जो गाड़ी चल रही है उसको देश वासी मोदी की गारंटी वाड़ी गाड़ी बुला रहे हैं आप सब लोग मोदी का गारंटी जाने लाना हमारा प्रयास है कि भारत सरकार ने गरीब कल्यान की जन कल्यान की जो भी योजनाई बनाई है उनसे कोई भी लाभारती वंचीत न रहे पहले गरीब सरकार के पास सुविदाओं के लिए चक्कर लगाता था अब मोदी ने कह दिया है कि सरकार खोद चलकर गरीबों के पास जाएगी और इसलिए मोदी की गारंटी वाली गाड़ी एकदम सुपर हिट हो गई है काशी में भी हजारों नए लाभारती सरकारी योजनाओं से जुड़े हैं जो पहले वन्चित थे किसी को आयूश्मान कार्ड मिला है किसी को मुप्त राशनवाला कार्ड मिला है किसी को पक्के आवास की गारंटी मिली है किसी को नल से जलका कनेक्शन मिला है किसी को मैप मुप्त गैस कनेक्शन मिला है हमारी कोशिज है कि कोई भी लाबार्ती बंचित ना रहे सब को उसका हक मिले और इस अभियान से सबसे बड़ी चीज जो लोगों को मिली है वो है विश्वास जिने योजनाओं का लाम मिला है उन्हें ये विश्वास मिला है कि उनका जीवन अब और बहतर होगा जो बंचित थे उन्हें ये विश्वास मिला है कि एक ना एक दिन उन्हें भी जरूर योजनाओं का लाम मिलेगा इस विश्वास ने देश के इस विश्वास को भी बड़ाया है कि साल 2047 तक भारत विख्षित होके रहेगा और नागरीकों को दुलाब जो होता है होता है मुझे भी लाब होता है मैं दो दिन से ये संकल प्यात्रा में जा रहा हूं और मेरा जो नागरीकों से मिलना होता है कल में गया स्कूल के बच्चों से मिलने का मोका मिला क्या आत्मे विश्वास था कितनी बढ़िया कविताएं बोल रही थी बच्चियां पूरा विज्ञान समझा रही थी और इतने बढ़िया तरीके से आंगणवाडी के बच्चे गीत गां करके स्वागत कर रहे थे मुझे इतना सुख मिलता सा देख करके और आज अभी यहीं एक बैन हमारी चंदा देवी का मैंने भाशन सुना इतना बढ़िया भाशन था याने मैं कहता हूं बड़े बड़े लोग भी ऐसा भाशन नहीं कर तकते सारी चीजे इतनी बारिक से वह बता रही थी और मैंने कुछ सवाल पूछे उन सवालों का जबाब भी और वो हमारी लगपती दिदी है और जब मैंने उनको कहा का अब लगपती दिदी बन गई तो उसने कहा कि साब यह तो मुझे बोलने का मोका मिला है लेकिन हमारे समू में तो और भी तीन-चार बहिने लगपती हो चुकी है और सब को लगपती बनाने का संकल पर किया है याने इस संकल पर यात्रा से मुझे और मेरे सभी साथियों को समाज के भीतर कैसी शक्ति पड़ी हुई है एक से बढ़कर एक सामर्थ वान हमारी माताएं बहने बेटियां बच्चे कितने सामर्थ से बरे हुई हैं खेल कुद में कितने होचियार है ग्यान किस परदाव में कितने तेज है यह सारी बाते खुदे देखने की समझने की जानने की अनुबाव करने की यह सबसे बड़ा आउसर मुझे संकल को यात्रा ने दिया है और इसलिए सारवजनिक जीवन में काम करने वाले हरे को मैं कहता हूं यह विक्सित भारत संकल को यात्रा यह हम जैसे लोगों के लिए एजूकेशन की चलती फिरती युनिवर्शिटी है हमें सीखने को मिलता है मैं दो दिन में इतना सिखा हूँ इतनी चीजे समझा हूँ आत्म मेरा जीवन धन्य हो गया है मेरे परिवार जिनो कहल जाला काशी कभु हूना छाड़िये कि विश्वनात दरबार हमारी सरकार काशी में रिहाईस आसान बनाने के साथ ही काशी को जोड़ने के लिए भी उतनी ही मेहनत कर रही है यहां गाम हो या फिर सहरी खेत्र कनेक्टिविटी की बहत्रीन सुविधाय बन रही है आज जिन प्रोजेस का सिलान्यास और लोकारपन यहां हुआ है इससे काशी के विकास को और गती मिलेगी इन में यहां आसपास के गाउव को जोड़ने वाली अनेक सडके भी है शिवपूर, फुलवरिया, लहर तारा मार्ग और रोड ओवर बीज के निर्मान से समायव और इंधन दोनों की बच्चत होगी इस परियोजना से सहर के दक्षिन हिस्से से बाबतपूर एरपोर्ट जाने वाले लोगों को भी बहुत मदद मिलेगी मेरे परिवार जनों आधुनिक कनेक्टिविटी और सुंदरी कनन से क्या बदलाव आता है ये हम काशी में देख रहे हैं आस्था और आध्यात्म के महत्वपुन केंदर के रुप में काशी का गवरव दिन प्रती दिन बुलंद होता जा रहा है यहाँ परियटन का भी लगातार विस्तार हो रहा है और परियटन से काशी में रोजगार के हजारों नए आउसर भी बन रहे हैं स्री काशी विश्वनात दाम का भव्य स्वरूप सामने आने के बाद से अब तक तेरा करोड लोग बाबा विश्वनात के दर्शन कर चुके हैं बनारस आने वाले स्रत धालूओं और परियटकों के संख्या लगातार बढ़ रही है और जब परियटक आता है ना तो कुछन कुछ देख करके जाता है हर परियटक सो रुपिया दो सो रुपिया पांसो रुपिया हजार पांच हजार जिसकी जितनी तागत तो काशी में खर्च करता है तो पैसा आपी के जिब में जाता है आपको याद होगा लाल के लिए से म हमें पहले अपने देश में कम से कम 15 शहरों में गुमना चाहिए 15 जगह पर जाना चाहिए और फिर कहीं और के बारे में सोचना चाहिए कि मुझे अच्छा लगा कि जो लोग पहले सिंगपूर या दुबई जाने की सोचते थे वो अब अपना देश देखने के लिए जा रहे हैं बच्चों को कह रहे हैं बहिए जाओ अपना देश देखकर क्या आओ जो पैसा वो विदेश में खर्च करते थे वो अपने ही देश में खर्च हो रहा है और भाई यो भेनों जब परियतन बढ़ता है तो हर कोई कमाता है बनारज में भी टूरिस आ रहे हैं तो होटल वेवसाई कमा रहे हैं बनारज में आने वाला हर टूरिस यहां के टूर टैक्सी ओपरेटर को हमारे नावीकों को हमारे रिक्षा वालों को कोई कोई कमाई करा देता है या टूरिजम बढ़ने से छोटे बढ़े सभी दुकांदारों को जबर्ज़त फायदया मिला है अचा एक बात बतावा एक बात बतावा गदोलिया से लंका तक तूरिस्टर का संख्या बडल हो कि नहीं साथियों काशी के लोगों की आए बढ़ाने के लिए यहाँ पर परिया टकों को अधिक स्विविदाय देने के लिए हमारी सरकार लगातार काम कर रही है आज वारा नसी में स्मार्ट सिटी मिशन के तहट यूनिपाइट टूरिस्ट पास सिस्टम काशी दर्शन का भी शुवारम किया गया है इससे अब यहाँ अलग-अलग जगों में जाने के लिए परिया टकों को अलग-अलग तिकट लेने की जरुवत नहीं होगी एक पास से ही हर जगह एंट्री संभव हो पाएगी साथियों काशी में कहां क्या देखना है काशी में खाने पिने की मशूर जगएं कौन सी है यहां मनोरंजन और एतिहासिक महत्वकी जगह कौन सी है ऐसी हर जानकारी देश और दुनिया को देने के लिए बारा नसी की टूरिस वेबसाइट काशी को भी लॉंच किया गया है अब जे बाहर चे आवेला ओके थोड़ी पता है कि यी मलाईयों के मौसम हो जाडा के धूप में चुडा मतर का आनन्द कोई बहरी कैसे जान पाई गदवलिया के चाट होए या राम नगर के लस्टी इस सब जानकारी अब कासी वेबसाइट पर मिल जाई साथियों आज गंगाजी पर अनेक गांटों के नमिलनी करन का काम भी शुड़ू आए आधूनिक बस सेल्टर हो या फिर एरपोर्ट और रिल्वे स्टेशन में बन रही आधूनिक स्विधाए इससे वारण से आने वालों का अनुभव और बहतर होगा मेरे परिवार जनों आज काशी शहीत देश के रेल कनेक्टिविटी के लिए भी बहुत बड़ा दिन है आप जानते हैं कि देश में रेलिवे की गती बढ़ाने के लिए बहुत बड़ा अभियान चल रहा है माल गाडियों के लिए इस्टन और वेस्टन डेडिकेटेट फ्रेट कोरिडोर बन जाने से रेलिवे की तस्वीरी बदल जाएगी इसी कड़ी में आठ पंडित दिन्दाय लुपाद्याय जंक्षन और न्यू भावपूर जंक्षन के बीच के खंड का लोकारपन हुआ है इससे पूर्वी भारत से यूपी के लिए कोईला और दूसरा कच्चा माल आना और आसान हो जाएगा इससे कासी छेत्र के उद्योगों में बने सामान को किसानों की उपज को पूर्वी भारत और विदेशों में बेजने में भी बहुत मदद मिलेगी साथियों आज मनारस रेल इंजिन कारखाने में निर्मेड दस हजारवा इंजिन का भी संचानन हुआ है यह मेक इन इंडिया मेक फर्द वर्ल्ड के प्रती हमारी प्रतिवद्दता को ससक्त करता है यूपी के अलग-अलग हिस्थों में आउद्योगी करण को बल मिले इसके लिए सस्ती और परियाप्त बिजली और गैस दोनों की उपलब्दता जरूरी है मुझे खुसी है कि डबल इंजिन सरकार के प्रयासों से यूपी सौर उर्जा के एक्षेत्र में तेज गती से प्रगति कर रहा है चित्रकुट में आठ सो मेगावर्ड छमता का सौर उर्जा पार्क यूपी में परियाप्त बिजली देने की हमारी प्रतिबद्धता को ससक तक करेगा इससे रोजगार के भी अनेक अउसर बनेंगे और आजपास के गावों के विकास को भी गती मिलेगी और सौर उर्जा के साथ साथ पूर्वी उत्तर प्रदेश में पैट्रोलियम से जुड़ा ससक्त नेट्वर्ग भी बनाया जा रहा है देवरिया और मिर्जापूर में जो ये सुविदाएं बन रही है इससे पैट्रोल डीजल बायो सीएंजी इथेनौल की प्रोसेसिंग में भी मदद मिलेगी मेरे परिवार जनों विख्सीद भारत के लिए देश की नारी शक्ति युवा शक्ति किसान और हर गरीब का विकास होना बहुत जरूरी है मेरे लिए तो यही चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है ये चार जातियां ससकत हो गई तो पुरा देश ससकत हो जाएगा इसी सोच के साथ हमारी सरकार किसानों के हितों को सर्वच प्रात्विक्ता दे रही है पी-ए-म किसान सम्मान नितिके माध्यम से देश के हर किसान के बैंक खाते में अब तक 30,000 रुपिय जमा कराये जा चुके जिन छोटे किसानों के पास किसान क्रेडिक कार्ड नहीं था उन्हें भी ये सुईदा दी जा रही है हमारी सरकार प्राकृतिक खेटी पर बल दे ले के साथ ही किसानों के लिए आधुनिक व्यवस्ता भी बना रही है अभी जो विक्सित भारत संकल पर यात्रा चल रही है उसमें सभी किसान ड्रोन को देखकर बहुत उत्साइद हो रहे हैं ये ड्रोन हमारी क्रशी व्यवस्ता का भविश्य गढ़ने वाला है इससे दवा हो फर्टिलाइजर हो इनका छिड़का और आसान हो जाएगा इसकी इस सरकार ने नमो ड्रोन दीदी अभियान भी शुरू किया है गाउं में लोग उसको नमो दीदी बोलते हैं इस अभियान के तहट स्वयम सहायता सभूं से जुड़ी बेहनों को ड्रोन चलाने की ट्रेनिंग दी जा रही है वो दिन दूर नहीं जब काशी की बेहन बेटियां भी ड्रोन की दुनिया में दुम मचाने वाली है साथियो आप सभी के प्रयासों से बनारस में आधुनिक बनास डेरी प्लांट जिसको अमूल भी कहते हैं का निर्मान बहुत तीजी से चल रहा है और मुझे संकर भाई बता रहे थे एक आद महिने में काम शायद पूरा भी हो जाएगा बनारस में बनास डेरी पांसो करोड रुपिय से जादा का निवेश कर रही है ये डेरी यहां गव सवर्धन का भी अभ्यान चला रही है ताकि दुद का उत्पादन और बड़े बनास डेरी किसानन बदे बरदान साविद भैलो हो लखनव और कानपूर में बनास डेरी के प्लांट पहले से चल रहे हैं इस साल बनास डेरी ने यूपी के चार हजार से ज़्यादा गावों के किसानों को एक हजार करोड रुपिय से ज़्यादा का भुक्तान किया है यहाँ इस कारकम में और एक बड़ा काम हुआ लाबास के तोर पर बनास डेरी ने आज रुपी के डेरी किसानों के बैंक खातों में सो करोड रुपिय से ज़्यादा जमा कराये हैं मैं यह लाब पाने वाले सभी किसानों को बहुत बहुत बदाई देता हूं मेरे परिवार जनों विकास की यह अम्रदारा जो काशी में बह रही है वो इस पूरे खेत्र को नई उंचाई पर ले जाएगी दसकों से पुरवान चल का यह पूरा इलाका बहुत उपेख्षित रहा है लेकिन महदेव के आजिजवाद से अम्मोधी आपकी सेवा में जुटा है अपसे कुछ महिने बाद ही देश भर में चुनाव है और मोधी ने देश को गारंटी दी है कि वो अपनी तीसरी पारी में भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाएंगे यह गारंटी अगर आज देश को को दे रहा हूं तो इसका कारण आप सभी है काशी के मेरे स्वजन है